पर बैठे बैठे एक ख़राब मोबाइल फ़ोन को ठीक करने का ऐसा आसान तरीका जो सबको ही आना चाहिए। छोटी सी ट्रिक से हम अपने हज़ारों रुपए बचा सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। अगर आप भी अपना बड़ा नुकसान होने से बचाना चाहते हैं तो इस छोटी सी ट्रिक को ज़रूर फॉलो कीजिएगा और ट्रिक को जानने के लिए आपको वीडियो से जुड़े रहना पड़ेगा। वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा, वीडियो एंड तक देखिएगा। वीडियो बिल्कुल फ्री है आपके लिए। अगर वीडियो में कुछ भी अच्छा लगे तो अपना सब्सक्राइब ज़रूर करके जाइएगा। आइए चलते हैं ट्रिक नंबर वन की तरफ। ट्रिक नंबर वन के लिए मैंने कोला की छोटी वाली जो बोतल आती है ये ली है। अब इस बॉटल पे जो कवर लगा है, पहले सबसे पहले इसको उतार लेंगे और कवर उतारने के बाद बोतल हमारे पास बिल्कुल साफ़ हो जाएगी। तो हम इसके जो कैप वाला हिस्सा है इससे दो इंच के फासले से एक कट का निशान लगाएंगे और फिर यहीं से इस बॉटल को काट देंगे। तो हमें जो भी चीज़ बनानी है वो बस इतना ही बड़ा पीस हमें चाहिए। तो यहाँ से कट करने के बाद देखिए ये हमारे पास पीस निकल आया है। बॉटल का जो अगला पीस है वो कहीं आगे यूज़ करेंगे। अब हम लेते हैं सर्फ का एक पाउच। सर्फ जब भी आता है तो उसको अगर किसी बॉक्स में ना रखें तो इधर उधर गिरता रहता है। तो इसके अंदर ये लगा देंगे बॉटल का कवर और हमें कोई कंटेनर नहीं चाहिए। बस इसको इस तरह से लगाने के बाद इसको टाइटली पैक करेंगे और उसको रबर बैंड के साथ मजबूती से बांध देंगे ताकि कहीं से लूज़ ना हो और सर्फ गिरने का कोई चांस ही ना हो बिल्कुल इसमें। तो बस ये देखिए मैंने इसको टाइटली पैक कर दिया है और पैक करने के बाद अब मैं आपको निकाल के भी दिखाती हूँ कि कितना इजीली मैं इसको निकालूंगी। तो ये देखिए मैं इसको एक बर्तन में निकाल के आपको दिखा रही हूँ थोड़ा सा कि कितना आसान होता है इसको निकालना और ये बिल्कुल गिरता भी नहीं है। और इसी तरह से हम वापस इसको पैक भी कर सकते हैं। तो जितनी हमें ज़रूरत है उतना निकालें और बाकी पैक कर दें। तो हमने छोटी सी फेंकने वाली बॉटल से अच्छा सा ऑर्गेनाइज़र बना लिया, आसानी भी हो गई हमें निकालने में और पैक करने में भी कोई टेंशन नहीं। उम्मीद है आपको ये ट्रिक पसंद आई होगी। अब आते हैं नेक्स्ट ट्रिक की तरफ। तो नेक्स्ट ट्रिक के लिए मैंने लिया है ये ऑलपर्स का बॉक्स। ऑलपर्स के बॉक्स अक्सर हम दूध वूध यूज़ करने के बाद फेंक देते हैं, लेकिन ये बड़े काम के होते हैं। तो मैं इस पर एक निशान लगा रही हूँ, ऊपर के साइज़ से थोड़ा सा छोड़ के मैं इसको कट लगा रही हूँ और यहीं से मैं इसको बिल्कुल काट दूँगी। काटने का प्रोसेस नहीं दिखाती, टाइम ज़ाया होता है। तो ये देखिए मैंने काट लिया है, थोड़ी सी इसको फिनिशिंग दे रही हूँ, थोड़ा सा टेढ़ा कटा है ये। तो बस ये कटने के बाद अब इसके बैक साइड पे मैं दो डॉट लगा रही हूँ। इन डॉट्स के ऊपर मैं इसको कट लगा दूँगी छोटा सा। और ये कट लगाने के बाद अब देखिए मैं इसको करने के वाली हूँ और ये बहुत अच्छा सा ऑर्गेनाइज़र बनने वाला है हमारा। तो इस कट के अंदर से मैं ये जो हमारे सॉक्स के साथ छोटे छोटे से हैंगर्स आते हैं, ये हैंगर का हैंगर लगा रही हूँ इसके अंदर, छोटा सा हैंगर है ये। अब लगाने के बाद देखिए कि हमारी जो अक्सर है ये होता है कि क्लॉथ क्लिप्स इधर उधर पड़ी हुई होती हैं और कपड़े फैलाने के वक्त हम ढूंढ रहे होते हैं, तो ये इसके अंदर डाल दीजिए और इसको कहीं भी कील पे टांग दीजिए या डोरी पे भी टांग सकते हैं। तो मैं तो आपको ये खाली कील पे टांग के आपको दिखा रही हूँ। ऊपर के साइड पे एक कील लगी हुई है मेरी डोर के पास, तो मैं वहाँ टांग के आपको दिखा रही हूँ। देखिए कितना अच्छा ऑर्गेनाइज़र है। वैसे आप इसको डोरी के साथ भी टांग सकते हैं, रात का वक्त है तो मैं यहाँ दिखा रही हूँ। तो देखिए कितना अच्छा ऑर्गेनाइज़र बन गया, डब्बा फीका भी नहीं है और हमारी हमारी सारी क्लिप्स इसके अंदर आ गई हैं। अच्छा सा ऑर्गेनाइज़र बन गया। आइए चलते हैं मेन ट्रिक की तरफ। मोबाइल फ़ोन के ऊपर चावल डालें और अपने हज़ारों रुपये बचाएँ। ये हकीकत है कि मोबाइल फ़ोन पर अगर आप चावल डालेंगे तो आपके बहुत सारे पैसे बचने वाले हैं। वो किस तरह, जब भी हम फ़ोन यूज़ करते हैं, पानी के अंदर अगर हम काम कर रहे हैं, कोई कॉल आ जाए तब यूज़ करें तो भी इसमें अक्सर पानी चले जाता है, या किचन में हम इधर उधर रख के अपना काम भी कर रहे होते हैं, कॉल भी रिसीव कर रहे होते हैं, इस तरह पानी चला जाता है। मेरी बेटी के साथ एक दफ़ा ऐसा हुआ कि उसके हाथ से मोबाइल गिरकर बाल्टी में चला गया और वो पानी में पूरा डूब गया, लेकिन मैंने यही ट्रिक लगाई और अपने फ़ोन को बचा लिया। ना ही मुझे बनवाना पड़ा, ना ही इस पर पैसे खर्च करने पड़े। तो उसको करने के लिए हमें करना क्या है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप भी अपने फ़ोन को इस तरह से सेव कर सकते हैं और बच्चों का घर हो तो लाजमी पानी जाता ही है फ़ोन के अंदर। तो हमें करना क्या है कि मैंने एक ही चावलों वाला जार लिया है, ये आधा भरा हुआ है, इसके अंदर मैं फ़ोन डाल रही हूँ और फ़ोन को अच्छी तरह से मैं दबा दूँगी ताकि फ़ोन नीचे तक दब जाए और चावल इसके अंदर हमें फुल भरने हैं। जार को हम इतना भरेंगे कि फ़ोन इसके अंदर पूरा छुप जाए चावलों के अंदर। और इसके अंदर डालने के बाद जब आप चावलों में फ़ोन को दबा देंगे तो इससे चावल जो है इसकी नमी खींचेंगे, पानी को अपनी तरफ खींचेंगे और इस तरह फ़ोन से पानी सारा निकलता चला जाएगा। तो देखिए मैं इसको पूरा कवर कर रही हूँ चावल को, उसे फ़ोन को, और पूरा कवर करने के बाद अब इसको हम जो है रख देंगे एक से दो दिन के लिए। आप परेशान बिल्कुल ना हो, एक दो दिन के लिए बिल्कुल। देखिए चावल मैंने मुंह तक भरे, इस तरह कवर करके इसका कवर लगा दीजिएगा ताकि सारी नमी चावल इसकी खींच लें। और उसके बाद एक दो दिन बाद आप फ़ोन निकालेंगे तो आपका फ़ोन दोबारा से ऑन हो जाएगा, सारा पानी निकल चुका होगा, इसकी सारी नमी निकल गई होगी और फ़ोन दोबारा से ऑन होना शुरू हो जाएगा। मैं आपको करके भी दिखाऊंगी क्योंकि मैंने ये ट्रिक की हुई है, इसलिए मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। अब मैं आपको फ़ोन को निकाल के भी दिखाती हूँ। तो ये मैंने एक दिन दो दिन के लिए छोड़ा और उसके बाद इस तरह से मैंने जब फ़ोन निकाला था अपना, तो फ़ोन निकालने के बाद मैं आपको ऑन करके भी दिखाऊंगी कि देखिए फ़ोन किस तरह से ऑन हुआ है। फ़ोन फ़ौरन ऑन हो जाएगा। और बस एक ख्याल रखिएगा कि जिधर से हम चार्जिंग के लिए लगाते हैं वो साइड नीचे रखिएगा, उसके अंदर चावल मत डालिएगा, उसको नीचे की साइड रखेंगे तो चावल उसमें नहीं जाएंगे। ये देखिए फ़ोन आपके सामने ऑन हो गया है और इसकी सारी नमी, सारा पानी निकल चुका है। फ़ोन बिल्कुल सही है, ना ही बनवाने की ज़रूरत पड़ी, ना ही पैसे खर्च हुए और हज़ारों रुपए हमारे बच भी गए। ये ट्रिक ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ट्रिक पसंद आई हो तो अपना कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आते हैं लास्ट ट्रिक की तरफ। लास्ट ट्रिक मेरी हरी मिर्चों को लेकर है। हरी मिर्चें इतनी जल्दी ख़राब हो जाती हैं, डालनी हमें हर खानों में होती हैं और ज़रूरत हमें इसकी थोड़ी सी होती है लेकिन लेनी ज़्यादा पड़ती है। तो इसको साफ़ करने के लिए मैंने देखिए सारी हरी मिर्चों को धो के इसकी डंडियाँ तोड़ दी हैं, जैसे कि मैं आपको दिखा भी रही हूँ एक मिर्ची की तोड़ के। तो मैं पहले से सारी मिर्चों की तोड़ चुकी हूँ और इनको अच्छी तरह से धो के ड्राई भी कर लिया है मैंने। अब मैं इसके लिए ले रही हूँ ये खाकी पेपर। खाकी पेपर इसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप इस तरह से रखेंगे जिस तरह मैं आपको बता रही हूँ तो आपकी मिर्चें पंद्रह बीस दिन तक ख़राब नहीं होंगी, चाहे आप फ्रिज में रखें चाहे डिफ्रीज़र में रखिए, क्योंकि अक्सर लोगों के घर में फ्रिज नहीं होता, डिफ्रीज़र होता है। तो अगर आप उसमें भी रखेंगे तो मिर्चें आपकी ना तो नरम पड़ेंगी और ना ही ख़राब होंगी। तो इस तरह से खाकी पेपर को काट के मैंने ऊपर से अब इसको मैं बीच में से दो कर दूँगी और इसके दो पीस निकाल दूँगी, एक लंबा पीस और एक छोटा पीस। आपको मैं प्रॉपर रख कर दिखाऊँगी कि किस तरह से इसको फोल्ड करके रखिए। खाकी पेपर जो है इसकी नमी को ख़त्म कर देता है और इसके अंदर जो है फंगस वगैरह नहीं लगती और डंडियाँ तोड़ दें तो बिल्कुल भी मिर्चें ख़राब नहीं होती। अब ये देखिए इसका बड़ा पेपर मैंने इस तरह से लगाया है, आधा अंदर और आधा बाहर निकाल दिया है और इसके लिए मैंने ये जो खाने के बॉक्सेस आते हैं वो यूज़ किए हैं। अब छोटा वाला पेपर मैं इस तरह से रख रही हूँ, बहुत क्लोज़ करके दिखा रही हूँ ख़ास तौर पे इसलिए कि ये प्रॉब्लम सब घरों में होती है। अब हरी मिर्चों को इसके अंदर डाल दीजिए, छोटा वाला पेपर पहले फोल्ड कीजिए, फिर बड़ा वाला पेपर फोल्ड कीजिए और बॉक्स को टाइटली पैक कर दीजिए। मेरी गारंटी है कि आपकी मिर्चें 20 दिन तो कहीं ख़राब नहीं होंगी, बिल्कुल भी सड़ेंगी नहीं और जैसी रखी हैं वैसे ही रहेंगी। आप ट्राई करके ज़रूर देखिएगा तो आप यकीन भी करेंगे। तो मैं तो इसी तरह से हरा धनिया, हरी मिर्चें और पुदीना रखती हूँ और ये थोड़ी थोड़ी सी चीज़ें जो हैं वो यूज़ तो थोड़ी सी होती हैं, लानी ज़्यादा पड़ती हैं। तो उम्मीद है ये ट्रिक भी पसंद आई होगी आपको। अगर आपको कोई भी ट्रिक पसंद आई हो तो आपसे एक ही गुजारिश है, एक लाइक प्लीज़ सब्सक्राइब, प्यारा सा कमेंट कीजिएगा। अगली वीडियो तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिएगा। Thanks for watching. अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, बेल आइकन को हिट कर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।